हलो फ्रेंड व्ल्कम टू उन्नती कंपेशन क्लासिज फ्रेंड आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सेट साथ से लेकर के 12 तक के बीच में इस वीडियो में हमके हल भाई कोश्चंड डिसकस करेंगे जो होगा कि स्टेटिक GKE और ये सबी questions आपके railway के exam के point of view से तो important है ही है और साथ में अगर आप तियारी कर रहे हैं किसी SSC exam की या किसी state के exam की तो भी ये सबी questions आपके लिए beneficial होंगे क्योंकि ये questions वो questions हैं जो हर छेत्र में हर जगह है चाहिए कोई साभी आपका exam क्यों ना हो वहां पर आपको देखने को पक्का मिलेंगे तो friend वीडियो सुरू करने से पहले छोटी सी information आपको देना चाहूंगा मैं कि ये इस channel पर आपको इस book के भी complete video मिल जाएंगे मसलब 47-47 वीडियो बन चुके हैं वह सभी वीडियो आप देख सकते हैं उसके बाद में आपको वाच करना है समाने विज्ञान पहले इसको पढ़िए फिर इसको पढ़िए और इसके बाद में फिर इसको MC की questions है इसमें सभी 920 आपके practice set है और इसमें आज की date में आप लगा लिजीए अगर आज की date जो भी है 22-23 December चल रहा है तो इसमें कम से कम आपके 15 वीडियो बन चुके हैं आगे भी वीडियो बनेंगे अभी थोड़ी speed slow है दिन में आपके दो वीडियो इन तीनों बुक में से अप्लोड हो रहे हैं जबकि यह बुक तो इस year के अंत में खतम हो जाएगी जो आप वीडियो अभी देख रहे हैं उसके बाद में यह बुक चल चुकी है काफी लिट एक जा करके और काफी सारे लोगों के प्यारे प्रेकमेंट्स आ रहे हैं इन तीनों ही बुक काफी सारे बच्तों ने लाइक करा जैसे की कॉस्षर सिंग कैते हैं कि क्या बात है सर नाइस और कुछ बच्चे पूष्थ ते हैं की सर आपने कौन-कौन सी बुक के वीड मुझे अपना स्कोर कमेंट करें जी हां तो चलिए शुरू करता हूँ आज का अपना ये वीडियो सैट नंबर सैवन में जो इंपर्टेंट है वो ये अपनेंट है कि मदुसालह के रिचत है तो ये हैं हरीवंस रायबेच्चन और अगला जो पॉइंट इंपर्टेंट है वो है अपका जिपसं का रिसाईनिक नाम क्या है तो या आपका कैल्सियम सलफेट उसके बाद इंपॉर्टिन पॉइंट जो है वो है आपका ग्रेनाइट आगने चट्टान में पाया जाता है और मद्यरातरी का सूर्य संपूर्ण आर्कटीक व्रत की एक परिगड़ना है हवा में धुने की चाल कितनी होती है साथ सो साथ मील पर घंटा होती है और उसके बाद में सैट नमबर एट अमलिया वर्सा का मुख्यकारक है आपका सल्फर डायक्साइड तथा नाइट्रस ऑक्साइड ऑस्टियो लॉजी में क्या होता है इसमें होता है आपका अस्तियों का ध्यान पोर्ट ब्लेयर दच्चिन अंडमार में अवस्तित है और उसके बाद इंपॉर्टन आपका मुख्बरात मिस्र की एक गुप्त चर संस्ता है सैट नंबर नाइन की पर्थम विश्युदिक की अबदी में स्वेशासन अंदुलन स्रीमति एनिवेसेंट एवं तिलक द्वारा आरम हुआ था अगर बात करें फर्स्ट वर्ड वार तो कब हुआ था 1914 से लेकर के 1918 के मद्ध है 1919 में जलियावाला बाघत्यकांड के विरोध में रविंद्र नाथ टैगोर नहीं नाइट हूट के उबादी लोटा दी थी पुल के सीन देती है नर्सिंग वर्मन द्वारा प्राजीत हुआ था और सेट नंबर 10 RDX क्या है RDS है एक विस्फोटक अगला पॉइंट हमारे सामने की हरी परसाथ 14 यह एक विख्यात बांसरी वादक है और भारतिय सविधान के लिए प्रारूप सभाकई अध्यक्ष कौन थे यह थे डॉक्टर बियार अंबेटकर भारत में पर्थम मिसाइल इन विक्रांथ है और सेट नंबर 11 में हम बात करते हैं महात्मा गांदी के राजनेतिक गुरु कौन थे तो वो थे आपके जी के गोखले मतलब गोपाल कृष्ण गोखले अगला पॉइंट आपके सामने इंपॉटेंट की डॉक्टर MS सुबालक्षमी संगीत चेत्र से संब आस तनूरा तेल रिफाइनिरी साओधी अरब में स्थित है बग भंग आंदोलन 1905 का उदेश्य पश्यमी और पूर्वी बंगाल के हिंदूों का विभाजन और हिंदू मुस्लिम को एलगाब से था लोगड किला गुरु गोविन सिंग ने बनवाया था सेट नमबर 12 में बात करते हैं सविधान के अनुसार लोग सभा के स्पीकर को सदन के सभी सदस्यों के बहुमत द्वारा प्रस्ताव पारित होने पर पत से हटाया जा सकता है अगला पॉइंट है कि आरगन जो गैंस होती है यह किस परकार की गैंस है तो यह है आपका निस्क्रिय गैंस और सिमला समर्यन 25 जून 1945 में हुआ था सिवाजी के संदक्षक दादा जी कौन देव है और भारत का राश्ट्रे अफूल क्या है तो यह है आपका कमल रॉकेट एवं जैट न्यूटन के तीसरे नियम के सिद्धान्थ पर कारे करता है और न्यूटन के नियम के बारे में कौन-कौन से नियम होते हैं क्या नियम क्या था तो इसी बुक के किसी एक वीडियो में मैंने आपको बताया था आपको शेयर याद होगा इसके बारे में अगला point है important आपका anti money का गर्णिया उत्पाद का जे क्या है तो यह आपका उडिसा और सविधान के भाग 9 में पंचायतों का उलेक है तो देखिए बस आपको अभी इतना ही पढ़ना है वीडियो के लैंद बहुत छोटी है I know very well मुझे अच्छे से पता है वीडियो के लैंद खतम हो जाएगी जो बच्चे चाहते हैं कि मैं लंबे लंबे वीडियो बनाऊ और वो आफ्लाइन डाउलोड करके उसको कल देखें जब कल का मतलब जब भी एक्जाम होगा तब देखेंगे अगर ठेल लगाने पर आप बिलीब करते तो आप इस वीडियो को भी आफ्लाइ से कल देखेंगे कल पढ़ेंगे ऐसा सोचने से सलेक्शन होता है आपका तो आप सबीकों मेरी तरफ से बाकी वक्त करेगा आपका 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 जैसे भी करना होगा क्योंकि मैंने देखा यह बच्चे अच्छी ऑफ-लाइन बहुत सेफ करते हैं पतनी कौन सी मतलब की कौन सब स्ट्रेंट के अंदर वाचो का है कि मार्केट में जो भी परचीज होगी सबसे पहले उनके हाथ में वह बुक होनी चाहिए बुक के अपने लगा लेते हैं लेकि पढ़ते एक भी बुक नहीं है उसी तरह से वीडियो के अपनी प्लेलिश्ट में इखटा कर लेते हैं ब पसन आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करेंगा और शेर करेंगा मैक्सिमुम फेस्बूक और वाट्सप के माध्यम से मिलता हूं अगले वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो बाय बाय टेक